हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं bihar ssc का डॉक्यूमेंट अपलोड करके लाइव फ़ोन से कैसे आप अपना कर सकते हैं। मैं आपको अपना करके दिखाता हूं। ये रहा bihar ssc का ऑफिशियल वेबसाइट। सबसे पहले मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ bihar ssc का जो है दूसरे नंबर पे है डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए। यहाँ दिख रहा होगा notice regarding edit and upload documents, तो इस पर क्लिक कर देते हैं। मेरा पहले से ही लॉगिन है इसलिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड का ऑप्शन नहीं आ रहा है। यहाँ माई अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपने आपका लॉगिन नहीं होगा तो यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन रहेगा, रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड देना पड़ेगा। बाकी मेरा लॉगिन है तो मैं माई अकाउंट पे क्लिक करता हूँ। तो ये मेरा अकाउंट लॉगिन हो चुका है। बाकी मेरा जो है स्टेप वन और स्टेप टू क्लियर है, तो मुझे स्टेप थ्री पे जाना है, मतलब अपलोड सर्टिफिकेट पे जाना है। तो मेरा बाकी इधर जो है सब कुछ सही है, तो मुझे कुछ भी उधर छेड़छाड़ नहीं करना है। मैं आपको सीधे सीधे अपलोड सर्टिफिकेट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ देखिए आ गया, यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन मांग रहा है, चूज़ फाइल करने के लिए बोल रहा है। मुझे टेंथ का मार्कशीट, टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का certificate, valid photo ID proof और बिहार डोमिसाइल सर्टिफिकेट, साथ ही साथ ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट अपलोड करना है। तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैंने ऑलरेडी पीडीएफ बना के फाइल में सेव करके रखा है और ये मैं आपको फ़ोन से ही करके दिखा रहा हूँ, तो आप भी खुद से कर सकते हैं। बाकी अगर आपको कोई परेशानी आए पीडीएफ बनाने में या किसी भी चीज़ को लेके तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपकी निश्चित मदद करूँगा। तो चलिए मैं आपको सेलेक्ट करके दिखाता हूँ एक एक करके। ये देखिए मैंने फाइल बना के रखा है, tenth certificate, tenth marksheet, twelfth certificate. मैं यहीं से क्लिक करके देख सकता हूँ। बाकी अगर आप चाहे तो यहाँ से व्यू भी कर सकते हैं। मैंने रीनेम करके ऐसे नाम इसलिए रखा है क्योंकि मुझे अपलोड करने में आसानी हो। अगर आप चाहो तो व्यू करके देख सकते हो कि ये मेरा टेंथ का मार्कशीट है या जो भी आप सर्टिफिकेट रहेगा, तो ताकि आपको डाउट ना रहे या गलत डॉक्यूमेंट गलत जगह अपलोड ना हो, तो इसलिए मैंने रीनेम करके जो है नाम लिख लिया है सबका एक एक करके। ये देखिए सारा नाम लिखा हुआ है। तो चलिए अब इसको अपलोड करते हैं। तो एक मैंने सेलेक्ट कर लिया, देखिए यहाँ पे लिखा भी आ रहा है, मैंने रीनेम किया था इसको इसलिए टेंथ मार्क टेंथ मार्कशीट यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। अब दूसरा जो है मैं टेंथ का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करके दिखाता हूँ। यहाँ देखिए मेरा ये टेंथ सर्टिफिकेट है, तो इससे इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा। कर लिया, यहाँ देखिए टेंथ सर्टिफिकेट हो गया। अब करना है ट्वेल्व मार्कशीट पे, ट्वेल्व मार्कशीट, तो यहाँ पे मैं फाइल पे चले गया। ट्वेल्व मार्कशीट देखिए, ट्वेल्व मार्कशीट का यहाँ पे है मेरा, तो यहाँ से मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा। ट्वेल्व मार्कशीट हो गया। अब बचा ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्व का सर्टिफिकेट यहाँ पे, यहाँ से मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद फिर आईडी प्रूफ है, मतलब आधार कार्ड, तो आधार कार्ड भी मेरा होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए आधार कार्ड का भी यहाँ पे है, तो आधार कार्ड भी मेरा सेलेक्ट हो चुका है। अब बचा डोमिसाइल और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, तो इन दोनों को भी जल्दी से ऐड कर लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए मेरा जो है रेसिडेंस सर्टिफिकेट यहाँ पे है, ये देखिए। तो चलिए वो भी हो गया। अब बचा सिर्फ ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, मेरा कास्ट सर्टिफिकेट, बस उसको अब अपलोड करना है। वो भी मेरा बना बन चुका है, यहाँ मैं पीडीएफ बना के मैंने रख लिया है पहले ही। ये देखिए ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट मेरा यहाँ पे है। अब इसको सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से, तो इसको भी सेलेक्ट कर लिए। अब यहाँ पे देखिए मेरा पूरा हो चुका है। मेरा चाहे टेंथ का हो, टेंथ का मार्कशीट हो, टेंथ का सर्टिफिकेट हो, देखिए टेंथ मार्कशीट सबसे ऊपर, टेंथ सर्टिफिकेट जो है दूसरे नंबर पे, ट्वेल्व मार्कशीट तीसरे नंबर पे, ट्वेल्व सर्टिफिकेट चौथे नंबर पे, आधार कार्ड पाँचवें नंबर पे, रेसिडेंस जो है मेरा छठे नंबर पे, मतलब डोमिसाइल सर्टिफिकेट, और सातवें नंबर पे जो है मेरा कास्ट सर्टिफिकेट। देखिए सब कुछ क्लियर क्लियर लिखा हुआ ताकि कोई डाउट ना हो। मैंने रिनेम करके पीडीएफ भी कुछ इस प्रकार बनाया है कि मुझे अपलोड करने में कोई परेशानी ना हो, और आप लोग भी चाहो तो ऐसे कर सकते हो। यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में टेंथ मार्कशीट है, तो मैंने टेंथ मार्कशीट नाम से रिनेम किया था ताकि फाइल चूज़ करके मुझे सेलेक्ट करने में आसानी हो। उसके बाद फिर जो है टेंथ पास सर्टिफिकेट है, उसको भी मैंने वैसे ही रिनेम किया है। तो मैंने उस प्रकार किया है, आप लोग भी इस प्रकार से चाहो तो कर सकते हैं। तो मेरा सब कुछ हो चुका है, अब मुझे बस इस पर सबमिट पे क्लिक करना है। तो मैंने सबमिट पे क्लिक कर दिया और सर्वर थोड़ा स्लो चल रहा है तो मैंने कर दिया है, कुछ देर वेट करता हूँ, हो जाएगा। तो ये देखिए मेरा सक्सेसफुल हो चुका है, यहाँ पे हो मतलब आ गया, you have upload certificate successfully, मतलब मेरा जो है इसका कंप्लीट हो गया सारा प्रोसेस। बाकी आप लोग बहुत सावधानी से भरिएगा ताकि कोई गलती ना हो। अगर कोई गलती हो जाती है तो फिर सुधारने का मौका नहीं मिलेगा, और ऐसी कोई गलती मत कीजिएगा जिससे आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए। बिल्कुल ध्यान से भरिएगा। कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट कीजिएगा, या डिस्क्रिप्शन में मेरा मेरे टेलीग्राम का लिंक है, आप वहाँ मैसेज कीजिएगा, मैं आपकी मदद करूँगा। लेकिन गलत कुछ भी अपलोड मत कीजिएगा और ना ही कोई गलती कीजिएगा, क्योंकि ये आखिरी मौका है और 18 फरवरी तक आप जो है document upload कर सकते हैं। तो यहाँ तक पहुँचने के बाद भी ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से आप जो है अपना डॉक्यूमेंट एक बार व्यू कर सकते हो कि आपने सही से अपलोड किया है या नहीं किया है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे जो है डिक्लेरेशन पे क्लिक करके फाइनल सबमिट कर देना है। तो मेरा सब कुछ सही से भरा है क्योंकि मैंने सब कुछ अच्छे से देख के सबमिट किया है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे क्लिक टू व्यू डॉक्यूमेंट पे जाके अपना डॉक्यूमेंट फिर से एक बार वेरीफाई कर सकते हो। तो मेरा सब कुछ सही है, मैंने सब कुछ सही सही यहाँ पे भरा है। तो मैं यहाँ पे जो है ये डिक्लेरेशन फॉर्म पे डिक्लेरेशन जो है इस ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से जो है फाइनल सबमिट कर देता हूँ। तो यहाँ पे बोल रहा है are you sure and edit change in application will not allowed after submission. ये बोल रहा है यहाँ के बाद जो है मैं कोई भी एडिटिंग नहीं कर सकता हूँ इसमें, ये मेरा फाइनल सबमिशन होगा, इसके बाद कोई सुधार इसमें नहीं हो सकता है। तो इस पर बस ओके कर देना है, आपका जो है फिर सबमिट हो जाएगा।
तो ये देखिए मेरा सबमिट हो चुका है। यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है print updated application form, print old application form. तो यहाँ से आप पुराना भी अपना डाउनलोड कर सकते हैं, जो रजिस्ट्रेशन वाला फॉर्म है आपका, स्लिप है, एप्लीकेशन फॉर्म जो है। और उसके बाद यहाँ ऊपर में जो आपने अपडेट किया है वो भी यहाँ ऊपर से डाउनलोड हो जाएगा। साथ ही साथ आप प्रिंट पेमेंट स्लिप, जो पेमेंट का जो स्लिप है वो भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको शायद समझ में आ गया होगा। बाकी अगर कुछ भी पूछना हो तो मुझसे जुड़ के पूछ सकते हैं। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।